इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं 18 सितंबर 2030 विश्वास की घोशणा मैं घोशणा करता हूँ कि मैं विशेश, असाधारण और अलौकिक हूँ मैं घोशणा करता हूँ कि मेरे जीवन में सफलता यहां और अभी है इश्वर की अच्छाई का अच्छानक विस्पोट एक तरकीब नहीं, एक प्रवाह नहीं लेकिन इश्वर की शक्ती की बाढ़, चंगाई की बाढ़, ज्यान की बाढ़, कृपा की बाढ़ मैं एक सफल व्यक्ती हूँ और मैं जीवन जीने का विकल्प चुनता हूँ, सफल डिमाग इश्वर हमेशा मुझे अपनी अच्छाई और अपनी कृपा से अभी भूत करते हैं, यह मेरी घोशना है दिव्य स्वास्त्य की स्वीकृत्ती, येश्व मसी के माध्यम से मेरे जीवन में जो अच्छाई और विजय उन्होंने बनाई है, उसके लिए मैं प्रभू को धन्यवाद देता हूँ उनके कभी असफल ना होने वाले वचन की शक्ती, मुझे दिव्य स्वास्त्य और सम्रधी के अलोकिक आशिरवाद का अनुभाव कराती है, आमेन मेरे पास वह होगा जो मैं कहूंगा, येश्व के नाम में, योहन 14.13 मैं मजबूत हूँ, मैं स्वस्त हूँ, मैं धन्य हूँ, मैं धनी हूँ, मैं शक्ति शाली हूँ, मैं अभिशिक्त हूँ, मैं स्वतंत्र हूँ, मैं इश्वर का प्रिय हूँ, मैं इश्वर और मानव जाती का कृपा पात्र हूँ मैं वही बोलता हूं जो मैं देखना चाहता हूं न की जो मैं देखता हूं मैं एक अनमोल बीज हूं मैं अपने इश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया हूं मैं अपने प्रभू के दर्बार में ताड के पेड की तरह फलता फूलता हूँ मैं हर मौसम में प्रचुर मात्रा में फल उत्पन करता हूँ मैं प्रभू में रस और हरे रंग से भरा हुआ हूँ और बुडापे में भी मैं ताजा और फलता फूलता रहूंगा मेरा पत्ता मुर्जाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूँ वह येशु के नाम में सम्रिद्ध होता है चीजें हमेशा मेरे लिए येशु के नाम में काम कर रही है मैं मसीव येशु में हर अध्यात्मिक आशिरवाद का प्राप्त करता हूँ मैं एक आत्मा हूँ, मेरी आत्मा में एक अंतर्मन है, मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक भौतिक शरीर में रहते है मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को निर्देश देती है मेरा अंतर्मन सुनता है प्राप्त करता है और मेरे शरीर को निर्देश देता है और मेरा शरीर पालन करता है येशु के नाम में मैं अपने शरीर से बोलता हूं इश्वर का विनाशी जीवन मेरे जीवन में हमेशा स्पष्ट और व्यक्त हो मैं अपने शरीर के हर विवरण के लिए जीवन बोलता हूं मैं अपने मनुभाव से बात करता हूं परिपोन बनो मसीह के मनुभाव की तरह और मैं तुम्हें परमेश्वर के वचन से सरेंखित होने की आग्या देता हूँ मैं अपने सनायू और नसों से जीवन बोलता हूँ मैं अपनी मास पेशियों और सनायू बंधन को ताकत बोलता हूँ मैं अपने दिल से जीवन शक्ती बोलता हूँ मैं अपने फेफडों और उत्तकों से सामान्य वेंटिलेशन और परफ्यूजन अनुपाद बनाए रखने के लिए बात करता हूँ मैं अपनी किडिनी, लिवर और अगनाशे को पूर्णता बोलता हूँ मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है मेरी हड़ियां, जोड और काटिलेज, सरेंखित, मजबूत और द्रड है मेरे पूरे उपरी और निचले अंग उत्कृष्ट रूप से कार्य करते है मेरी आखें इस पश्ट रूप से और पूरी तरह से देखती है और मेरे कान काम करते हैं बह्तरीन मेरी तवचा एक नवजाज, शिशु और ईश्वर की सुन्दरता की तरह चिकनी और स्वस्थ है मेरे बालों की रोम कस गए है मैं अपने बालों को इस्थिर रहने की आग्या देता हूं और जहां व्रधी की आवशक्ता होती है मैं अपने रोम में विकास छोड़ता हूं मेरे दात, मसूडे, जबडे की हड़ियां और तंत्र का और रक्त की आपूर्ती सभी स्वस्थ, मजबूत और परिपूर्ण है मेरे सभी हॉर्मोन्स और नियूरो केमिकल ट्रांस्मिटर्स एक दूसरी के साथ पूर्ण सामन जस्य में है और अपने कारियों को सामान ये रूप से निश्पादित कर रहे है मेरा पाचन तंत्र निगले गए सभी खादेपदार्थों को पचाने अवशोशित करने और आत्मसाथ करने में सक्षम है और चया पचय अपशिष्ट उत्पाद नियमित रूप से उत्सर्जित होते है मैं खाने तकनीक, मीडिया, शिथिल्ता, गपशप, आलस्य, अधिक नीन, सुस्ती और बाध्यकारी खरीदारी में सभी प्रकार के व्यसनों, शराब, निकोटिन, ड्रग्स, द्वीक, हतुमान, अत्यादिक, भोग को कैद करता हूँ और मसीह की आग्याकारिता में लेता हूँ जैसे येशु, वैसा ही मैं इश्वर ने जो कुछ भी बनाया है, वह मेरे लिए जीवन और चंगाई है इस दिये खाद्यपदार्थों, धूल, जानवरों, आदी ऐलर्जी का मुझ पर कोई अधिकार नहीं है इश्वर ने मुझे इन सारी चीजों पर अधिकार दिया है मेरा प्रजनन तंत्र परियाप्त मात्रा में और अच्छी गती शीर्टा वाले शुक्राणों का उत्पादन और जमा कर रहा है मेरा प्रजनन तंत्र समय पर अंडे की कोशिकाओं का उत्पादन कर रहा है और जन्म तक भून की रक्षा और पोशन कर रहा है मेरे शरीर का हर अंग, हर कोशी का पूर्णता में कार्य करता है जिसके निये ईश्वर ने इसे कार्य करने के लिए बनाया है और मैं मेरे शरीर में किसी भी प्रकार की खराबी और विकृती को येशु की नाम पे मना करता हूं आमेन, मेरा संपूर मानव शरीर रचना विज्ञान, चया पचे और शरीर क्रिया विज्ञान, मसीह येशु में परिपूर्ण है महिमा, हालिलुया, आमेन पिता इश्वर मुझे प्यार करते हैं, मुझे पता है कि मैं जानता हूं पुत्र इश्वर मुझे प्यार करता है, मुझे पता है, मैं जानता हूँ पवित्र आत्मा इश्वर मुझे प्यार करता है, मैं जानता हूँ की मैं जानता हूँ शलोम